Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affairs session में मैं राजा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है तारीख 22 अगस्त 2022 और आज से संबंधित जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होने वाली है उसे मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। देखिए, जो करंट अफेयर है भारत के सभी एग्जाम्स के लिए जरूरी है। भारत का कोई भी एग्जाम हो, बस आप Daily Current Affairs को फॉलो करें, करंट आपका पूरा कवर हो जाएगा। यदि आप इसका डेली पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे ROOT application को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप डेली क्विज को भी अटेंड कर सकते हैं जो रात को 10 बजे होता है टेलीग्राम पर। सुबह पढ़िए और रात को अपना रिवीजन कीजिए। दोस्तों, जीवन की सबसे बड़ी खुशी उसी काम को करने में है जिसे लोग कहते हैं तुम नहीं कर सकते। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। हाल ही में तेजस के लिए किस देश में एच ए एल का पहला विदेशी मार्केटिंग कार्यालय खोला जाएगा? In which country will HAL's first overseas marketing office be open for Tejas? तो इसका सही उत्तर है मलेशिया। तो तेजस के लिए कहां पर खोला जा रहा है ऑफिस? मलेशिया में पहला विदेशी मार्केटिंग कार्यालय खोला जाएगा। ये मलेशिया में कहां पर खोला जा रहा है? मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर। दोस्तों, यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अपनी पहली इंटरनेशनल मार्केटिंग और बिक्री कार्यालय खोलने के लिए समझौता ज्ञापन पर हाल ही में इसने हस्ताक्षर किए हैं। ये कार्यालय जो है रूसी सुखोई थर्टी सू थर्टी की सेवाओं के लिए रॉयल मलेशियाई वायुसेना के साथ जो भारत का समझौता होने वाला है, इसमें हस्ताक्षर करने में एच ए एल की ये मदद करेगा। दोस्तों, यहाँ पे बात आ रही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की, तो मैं आपको एच ए एल के बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले इसका गठन जान लेते हैं। तो 1 अक्टूबर 1964 को इसका गठन हुआ है। दोस्तों, ये जो एच ए एल है ये सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी है, यानी ओनरशिप किसके हाथ में? गवर्नमेंट के हाथ पर है। इसका काम होता है विमान, जेट इंजन और हेलीकॉप्टर की डिजाइन और इसकी मैन्युफैक्चरिंग करना, इसकी असेंबलिंग करना। यदि आपसे पूछा जाए कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो आप बताइए इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। देखिए, एच ए एल के पहले भी लंदन और मास्को में कार्यालय खोले जा चुके हैं। तेजस की बात करेंगे यहाँ पर, तो तेजस जो है भारत के द्वारा डेवलप किया जा रहा है। यह एक हल्का और कई तरह की भूमिकाओं वाला जेट लड़ाकू विमान है। देखिए, सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने आने वाला है। तो सेकंड क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में सेवनटीन्थ सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस जो हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है, इसकी मेजबानी कौन सा शहर करेगा? Which city will host the seventeenth Pravasi Bharatiya Divas? तो इसका सही उत्तर है इंदौर। इंदौर इसकी मेजबानी कर रहा है। देखिए, प्रवासी भारतीय दिवस की मेजबानी मध्य प्रदेश का इंदौर करेगा। एमपी के चीफ सेक्रेटरी का क्या नाम है?
इकबाल सिंह बैंस नाम है। और देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे औसाफ सईद की। ये काउंसलर, पासपोर्ट और वीज़ा डिवीज़न के सचिव हैं। इनके द्वारा एक समझौता ज्ञापन पर हाल ही में हस्ताक्षर हुआ है और ये फैसला किया गया है अगले साल 9 जनवरी को सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस को कौन होस्ट कर रहा है? इंदौर होस्ट कर रहा है। देखिए प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का आयोजन कौन करवाता है? विदेश मंत्रालय के द्वारा करवाया जाता है। अब देखिए यहाँ पर बात आ रही प्रवासी भारतीय दिवस की, ये क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जा रहा है, पूरी पोस्टमार्टम हम करेंगे। तो देखिए प्रवासी भारतीय दिवस उन लोगों को याद करते हुए मनाया जाता है जो भारत छोड़कर विश्व के दूसरे देशों में जा बसे हैं। इन्हें प्रवासी भारतीय कहते हैं। 9 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? तो देखिए 9 जनवरी को भारत के विकास में जो प्रवासी भारतीय समुदाय का योगदान है उसको चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। और 1915 में 9 जनवरी को ही महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। दोस्तों आप सभी को पता है कि महात्मा गांधी जी का भारत की स्वतंत्रता में कितना बड़ा अहम योगदान है। तो इन सभी को याद करते हुए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाना शुरू किया गया 2003 से। 1915 में महात्मा गांधी जी कहाँ से आए थे? दक्षिण अफ्रीका से भारत लौट करके आए थे और 2015 से ये हर दो साल में एक बार मनाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने आ गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनिए। हाल ही में कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला कौन सा बन गया है? Which has become a functionally literate district. तो इसका सही उत्तर है मंडला। मंडला जो है कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है। अब आप सोच रहे होंगे सर ये फंक्शनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट क्या कहलाता है या कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला क्या कहलाता है? तो देखिए एक व्यक्ति को कार्यात्मक रूप से साक्षर तब कहा जाता है जब वह अपना नाम लिखने, गिनने और हिंदी में पढ़ने और लिखने में सक्षम होता है, तो उसे हम कार्यात्मक रूप से साक्षर कहते हैं। तो देखिए मध्य प्रदेश का जो आदिवासी बहुल क्षेत्र है यह है मंडला क्षेत्र। मंडला जिला है मध्य प्रदेश में। ये देश का सबसे पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है। 2011 में सर्वे किया गया था, जिले की साक्षरता 68% थी। 2020 में एक रिपोर्ट आई और ये कहा गया कि जिले में 2.25 लाख से अधिक लोग साक्षर नहीं थे, उनमें से ज़्यादातर वन क्षेत्रों में रहने वाले आदिवासी थे। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए। हाल ही में विश्व मच्छर दिवस कब मनाया जाता है? When is world mosquito day celebrated? तो वर्ल्ड मॉस्किटो डे हर साल 20 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 20 अगस्त को मनाया जाता है। दोस्तों मच्छरों से बचने के लिए लोगों को अवेयर किया जाता है कि आप सभी को पता है कि मच्छरों से कितनी सारी बीमारियां होती हैं, तो लोगों को जागरूक करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। मच्छर दिवस उनसे होने वाली बीमारियों के बारे में लोगों को बताया जाता है। देखिए यदि आपसे पूछा जाए कि इस दिवस के मनाने की शुरुआत कब से की गई, 1897 अठारह से इस दिवस को मनाने की शुरुआत की गई है। इनका नाम आप याद रखिएगा, ब्रिटिश डॉक्टर रोनाल्ड रॉस। इन्होंने मादा एनाफ्लीज मच्छर की खोज की थी। यदि आपसे पूछा जाए कौन सा मच्छर रेस्पॉन्सिबल होता है जो कि मलेरिया फैलाता है, तो मलेरिया मादा एनाफ्लीज मच्छर की वजह से होता है। देखिए, जब किसी व्यक्ति को मलेरिया होता है तो उसका स्प्लिन यानी कि प्लीहा प्रभावित होता है। क्या प्रभावित होता है? प्लीहा, और ये आरबीसी को नष्ट करने लगता है। दोस्तों, मच्छर के काटने से मलेरिया की बीमारी होती है। और यदि आपसे पूछा जाए ये जो मादा एनाफ्लीज है ये तो वाहक है, वेक्टर है, और कौन सा पैरासाइट, कौन सा परजीवी रेस्पॉन्सिबल है जो मलेरिया करता है, तो ये नाम आप याद रखिएगा, प्लाज्मोडियम पैरासाइट। प्लाज्मोडियम पैरासाइट पाया जाता है मादा एनाफ्लीज में, जो रक्त से होकर हमारे शरीर में फैल जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और भी मैं आपको बता देता हूं। यदि आपसे पूछा जाए कि डेंगू किस मच्छर के काटने की वजह से होता है, तो डेंगू एडिस एजिप्टी, नाम याद रखिएगा, डेंगू एडिस एजिप्टी नाम के मच्छर के काटने से होता है। और डेंगू में हमारी प्लेटलेट्स की संख्या कम होने लगती है। हमारी प्लेटलेट्स की संख्या क्या होती है, इसमें डाउन हो जाती है, और इसे हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। यदि आपसे पूछा जाए कि हाथी पांव किस मच्छर के काटने की वजह से होता है, यानी फाइलेरिया किसकी वजह से होता है, तो क्यूलेक्स मॉस्किटो यानी क्यूलेक्स मच्छर के काटने की वजह से हाथी पांव होता है। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव ये रहा, यूएफा महिला चैंपियंस लीग में खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर कौन बनी है? Who has become the first Indian footballer to play in the UEFA UEFA women's champions league? तो इसका सही उत्तर है मनीषा कल्याण। मनीषा कल्याण पहली ऐसी महिला बन चुकी हैं जो कि किसमें खेल रही हैं? यूईएफए में खेल रही हैं, वीमेंस चैंपियंस लीग में खेल रही हैं। दोस्तों ये युवा स्ट्राइकर है मनीषा कल्याण। ये किसकी तरफ से खेल रही हैं? ये साइप्रस में यूरोपीय क्लब टूर्नामेंट में अपोलो लेडीज एफसी के लिए इन्होंने अभी हाल ही में डेब्यूट किया है। 2021-22 में इन्हें ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉलर भी चुना गया है। दोस्तों 20 साल की जो कल्याण है किसी विदेशी क्लब से करार करने वाली चौथी भारतीय महिला बनी है। दोस्तों अब बारी है नॉलेज फैक्ट्री की, जहां पर हम डिस्कस करेंगे इंडियन हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के बारे में। बहुत ध्यान से सुनिए, क्योंकि दोस्तों करंट के साथ कुछ स्टैटिक आपको तड़का भी मिलना चाहिए ताकि आपका नॉलेज और भी बढ़े। एग्जाम से रिलेटेड, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर कराता हूँ, ध्यान से सुनिए।
तो पहला प्रश्न ये रहा, वहाबी आंदोलन का दमन किसने किया था? यानी वहाबी आंदोलन को किसने दबाया था? तो इनका नाम है लॉर्ड एल्गिन प्रथम। यहाँ पे बात आ रही वहाबी आंदोलन की, तो मैं आपको वहाबी आंदोलन के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल्स बता देता हूँ। तो देखिए, वहाबी आंदोलन कब से शुरू हुआ है? 1828 से इसकी शुरुआत हुई, जो कि 1888 तक, 1888 तक चला। दोस्तों, इतने लंबे समय तक चलने वाले वहाबी विद्रोह के प्रवर्तक रायबरेली के सैयद अहमद थे। इस आंदोलन का मुख्य केंद्र पटना शहर था। पटना के विलायत अली और इनायत अली इस आंदोलन के प्रमुख नायक थे। यह आंदोलन मुख्य रूप से क्यों स्टार्ट किया गया था? मुस्लिम सुधारवादी आंदोलन था, जो उत्तर पश्चिम, पूर्वी भारत तथा मध्य भारत में सक्रिय था। देखिए, अगला प्रश्न देखते हैं। अशोक तथा मौर्य साम्राज्य का पतन किसकी रचना है? रोमिला थापर जी की। बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया? 22 अक्टूबर 1764 में। अगला प्रश्न है, किस उपनिषद में मृत्यु संबंधी चर्चा की गई है? तो इसका नाम है कठोपनिषद। नेक्स्ट है, पूर्व वैदिक काल में राजा पर किसका नियंत्रण रहता था? सभा और समिति का। कश्मीर में उत्पल वंश की स्थापना किसने की थी? अवंती वर्मन जी ने। किस राज्य के शासक नवाब वजीर कहलाते थे? अवध। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। इस साल एसएससी में बहुत सारी वैकेंसियां आई हैं और आने वाली हैं। उसके लिए हम लोगों ने निर्णय लिया है कि आपके लिए टारगेट बैच चलाया जाए, ताकि आपका सिलेक्शन प्रॉपर हो, ताकि आपका सिलेक्शन और आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट हो। इसके लिए हम 15 अगस्त 2022 से अपनी लाइव क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगी। देखिए फ्रेंड्स, साइंस और जीएस का पोर्शन मैं लूंगा, निशित सर मैथ्स पोर्शन लेंगे। यहाँ पर बहुत सारे टीचर्स आपको क्या देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको पढ़ाते देखने को मिलेंगे, जो आपके पूरे सिलेबस को कवर करेंगे। डाउनलोड कीजिए ROOT application. देखिए friends, sixth important current affairs, हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने किस राज्य में पहली महिला शाखा खोली है? In which state HDFC bank has open the first all women branch? तो इसका सही उत्तर है केरल राज्य में। केरल राज्य में हाल ही में एचडीएफसी बैंक ने पहली महिला शाखा खोली है। उत्तरी केरल क्षेत्र में कोझिकोड में ये ब्रांच खोली गई है। इस शाखा में चार महिला बैंकर होंगी। नगर निगम की मेयर बीना फिलिप ने एक समारोह में शाखा का इनॉग्रेशन किया है। एचडीएफसी बैंक की बात कर लेते हैं तो 1994 में इसकी स्थापना हुई है। हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरमैन है अतानु चक्रवर्ती। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन, हाल ही में भारत किस देश से छह टी यू वन सिक्सटी लंबी दूरी के बम वर्षक खरीदेगा? From which country will India buy six T U one sixty long range bombers? तो देखिए भारत रशिया से छह टी यू वन सिक्सटी लंबी दूरी की बम वर्षक खरीद रहा है। यानी ये बॉम्ब करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। लगातार बॉम्बिंग करना हो तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है बैटल वॉर में। ये बॉम्बर इतना खतरनाक है, इसकी पहली उड़ान से ही अमेरिका परेशान हो गया था।
टुपोलेव टी यू वन सिक्सटी की टॉप स्पीड है 2220 किलोमीटर प्रति घंटा। दोस्तों ये जो विमान है एक लाख दस हजार किलोग्राम के टोटल वजन के साथ उड़ान भरने में सक्षम है। इसके पंखों का फैलाव छप्पन मीटर है और पहली उड़ान 16 दिसंबर 1981 में आयोजित की गई थी। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। हाल ही में आत्मनिरीक्षण सशस्त्र बल न्यायाधिकरण पर एक राष्ट्रीय संगोष्ठी कहां पर आयोजित की गई? Where is national seminar on introspection arm forces tribunal held? दोस्तों इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। कहां पर किया गया? नई दिल्ली में। देखिए प्रेजेंट में डिफेंस मिनिस्टर कौन है? राजनाथ सिंह है। इन्होंने इस संगोष्ठी का उद्घाटन किया है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? जो सशस्त्र बल न्यायाधिकरण के कामकाज हैं उसकी जांच करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। देखिए इस कमियों को दूर करने के लिए सुझाव भी दिए गए हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं सशस्त्र बल न्यायाधिकरण की, आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल की। ये क्यों लॉन्च किया गया, आखिर इसका क्या मकसद है, क्या इसका उद्देश्य है, सारे पॉइंट्स को जानेंगे। देखिए सशस्त्र बल न्यायाधिकरण अधिनियम 2007 के तहत आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल की स्थापना हुई है। इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर है? नई दिल्ली में है, जबकि इसके रीजनल बेंचेस चंडीगढ़ में, लखनऊ में है, कोलकाता में है, गुवाहाटी, चेन्नई, कोची, मुंबई, जबलपुर, श्रीनगर, जयपुर और मुंबई में इसका क्या है, रीजनल सेंटर है, रीजनल बेंच है। देखिए इसका काम क्या होता है। हमारी भारत की तीन सेनाएं हैं। पहली सेना क्या है? थल सेना, वायु सेना और नौसेना। इनसे रिलेटेड जो सेवा मामले होते हैं इसका मूल अधिकार क्षेत्र और कोर्ट मार्शल मामलों में ये अपीली क्षेत्र अधिकार है, यानी इससे रिलेटेड कोई भी मामले होंगे वो कहाँ पर पहुंचेंगे? आर्म्ड फोर्स ट्रिब्यूनल के पास पहुंचेंगे। प्रेजेंट में इसके चेयरपर्सन कौन है? राजेंद्र मेनन जी हैं। आइए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो किसके नाम की सिफारिश नाबार्ड के अध्यक्ष पद के लिए की गई है? Whose name has been recommended by the Bureau of Financial Services Institution for the post of Chairman of NABARD? तो इसका सही उत्तर है मोहम्मद मुस्तफ़ा। मोहम्मद मुस्तफ़ा जी का नाम जो है सिफारिश के रूप में नाबार्ड के अध्यक्ष के पद के लिए किया गया है। देखिए वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो ने पंद्रह उम्मीदवारों में से मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम की सिफारिश की है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति अनुशंसित नाम पर अंतिम निर्णय लेगी, यानी कौन सा नाम होगा ये मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति डिसाइड। देखिए प्रेजेंट में मोहम्मद मुस्तफ़ा जो हैं भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, जिसे हम सिडबी भी कहते हैं, इसके ये अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीएमडी के रूप में कार्य कर रहे हैं। यहाँ पे नाबार्ड की बात आ रही है तो बहुत सारे प्रश्न आपसे नाबार्ड से संबंधित पूछे जा सकते हैं, ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कर लीजिए। तो देखिए नाबार्ड की स्थापना 1982 में हुई है, 1982 में हुई है। इसका हेडक्वार्टर है, यदि आपसे पूछा जाए तो हेडक्वार्टर है मुंबई में।
ये भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों और शीर्ष सहकारी बैंकों के नियमन के लिए एक नियामक निकाय है। ये कुटीर उद्योग, लघु उद्योग और ग्राम उद्योग तथा अन्य ग्रामीण उद्योगों के विकास को भी देखता है। ये वित्त मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। प्रेजेंट में चेयरमैन कौन है? गोविंदा रजूलू चिंताला। फिर से मैं बोल रहा हूँ, लिख लीजिए आप। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स आप सभी के सामने आने वाला है। हाल ही में मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत में कौन सा पोर्टल शुरू किया गया है? Which portal has been launched in India related to drug traffickers? तो इसका सही उत्तर है निदान। हाल ही में निदान पोर्टल को लॉन्च किया गया है। ये क्या करेगा? देश में मादक पदार्थ रोधी कानूनों को लागू करने का जिम्मा संभालने वाली विभिन्न जो केंद्रीय एजेंसियां हैं, जो राज्य एजेंसियां हैं, उनको अपनी तरह का पोर्टल मिल रहा है निदान। निदान क्या करेगा? सारी डिटेल्स बता देगा। निदान की मदद से हमें पता चल जाएगा किस व्यक्ति ने कब और कैसे ड्रग्स का सप्लाई किया है, पूरी उसकी डिटेल्स निकल के आ जाएगी। पोर्टल के जरिए कोई भी एजेंसी देश के किसी भी हिस्से से मादक पदार्थों से तस्करी से जुड़े किसी भी अपराधी का हिस्ट्री निकाल सकते हैं। अपराधी की पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकाली जा सकती है और जो उस पर मुकदमे चल रहे हैं उन सभी का हम यहाँ पर डिटेल निकाल सकते हैं। किसकी मदद से? निदान की मदद से। देखिए फ्रेंड्स, हमारी सेकेंड नॉलेज फैक्ट्री आप सभी के सामने आ गई है और हम डिस्कस करेंगे वर्तमान में कौन क्या के बारे में। देखिए, सीबीएसई के अध्यक्ष निधि छिब्बर, एनसीईआरटी के नए निदेशक बनाए गए हैं दिनेश प्रसाद सकलानी। नेक्स्ट बात करेंगे यूजीसी के नए अध्यक्ष, तो यूजीसी के नए अध्यक्ष हैं एम जगदीश कुमार। एस सोमनाथ इसरो के दसवें अध्यक्ष बनाए गए हैं, चेयरमैन बनाए गए हैं। डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी जी। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक का क्या नाम है? डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर। एसएससी के हाल ही में अध्यक्ष बनाए गए हैं एस किशोर। चलिए फ्रेंड्स, करंट अफेयर्स की रसमलाई आपको खिला देता हूं, यानी 2021 के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को मैं आपके लिए डिस्कस कर देता हूं। हर साल विश्व अंगदान दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 13 अगस्त को। किसे जुलाई 2021 के लिए आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ the month का अवार्ड मिला था? स्टेफनी टेलर को। राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं कमलेश पंत जी। कौन शहरी क्षेत्र में सामुदायिक वन संसाधन मान्यता पत्र देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो यह छत्तीसगढ़। भारत का सबसे पहला वाटर प्लस शहर बना है तो यह है इंदौर। चलिए फ्रेंड्स, आइए डिस्कस करते हैं 21 अगस्त के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हर साल विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? 19 अगस्त को। भारत की पहली ई डबल डेकर एसी बस का अनावरण कब किया गया, कहाँ किया गया? मुंबई में।
अम्मा योजना और वात्सल योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो इसे सिक्किम में स्टार्ट किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, एक सेशन मैंने लिया था जहां पे मैंने आपको बताया था नागालैंड में स्टार्ट हुए, वो गलती से मैंने नागालैंड बोल दिया था, इसका सही उत्तर सिक्किम है। वीकली करंट अफेयर्स में मैंने आपको पढ़ाया है, इसका सही उत्तर सिक्किम है। और मैंने कमेंट बॉक्स पर, देखिए जहां पर कमेंट होता है वहां भी पिन कर दिया था कि आप सभी करेक्ट कर लीजिए, सिक्किम इसका सही उत्तर है, नागालैंड इसका गलत उत्तर है। किस राज्य की खिलाड़ियों को राज्य के सभी डिपार्टमेंट में दो परसेंट आरक्षण प्रदान किया जाएगा? कर्नाटक राज्य में। जर्मनी में भारतीय समुदाय के पहले प्रतिनिधि के रूप में किसे चुना गया है? गुरदीप रंधावा जी को। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन, विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया गया? हर साल 19 अगस्त को। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राहुल जाखड़ ने चांगवोन में 2022 WSPS शूटिंग विश्व कप में कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। हर घर जल सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो यह है गोवा। देखिए भारत का पहला जिला बुरहानपुर है जो कि एमपी में है। बीबी माई स्टोरी ये किसकी आत्मकथा है? ये बेंजामिन नेतन्याहू जी की आत्मकथा है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन, दही हांडी को किस राज्य में खेल का दर्जा मिलेगा? महाराष्ट्र में। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपसे प्रश्न करूंगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। तो प्रश्न ये रहा, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? ये आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। डियर स्टूडेंट्स, ये था 21 अगस्त के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। दोस्तों डेली करंट अफेयर्स में हमने इंपॉर्टेंट 22 अगस्त के करंट अफेयर्स को भी कवर कर लिया है। आशा करता हूं कि आपको पूरा सेशन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें, अपने सभी साथियों को इस सेशन को जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe and press the bell icon button. Keep liking, keep sharing your channel Crazy GkTrick. Thank you friends. जय हिंद, जय भारत।